हेलो बच्चों, तो आज हम पढ़ेंगे कि वॉइस, वॉइस क्या होती है और वॉइस कितने प्रकार की होती है और एक वॉइस से दूसरे वॉइस में कैसे interchange करें, कैसे बदले। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो वॉइस आपकी होती है वो दो प्रकार की होती है, ठीक है। जो वॉइस आपकी होती है वो दो प्रकार की होती है। पहला होता है आपका active voice, active voice, और दूसरा होता है आपका passive voice, passive voice. आप लोग तो पहले से पढ़े होंगे वॉइस को, तो इस वीडियो में ओवरव्यू दे देता हूँ वॉइस का, और ज़्यादातर हम ध्यान देंगे इसके interchange पर कि active voice को passive voice में कैसे बदले, उस पर हम ज़्यादा ध्यान देंगे। तो क्या होता है कि वॉइस जो होती है वो दो प्रकार की होती है, active voice, passive voice. और जो passive voice होती है इसमें आपका जो कर्म होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है, वो जो आपका ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट वो प्रधान होता है, मतलब ऑब्जेक्ट को प्राथमिकता इसमें दी जाती है। और इसमें जो होता है आपका सब्जेक्ट, इसमें सब्जेक्ट को सब्जेक्ट प्रधान होता है, मतलब कि इसमें सब्जेक्ट को प्राथमिकता दी जाती है। active voice में सब्जेक्ट को प्राथमिकता दी जाती है और passive voice में ऑब्जेक्ट को। कहने का मतलब है कि जब passive voice बनाएंगे तो सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट को लिखेंगे और active voice में सबसे पहले सब्जेक्ट को। इतना करने के बाद active voice आप लोग जैसे टेंस बनाते हैं, जैसे टेंस बनाते हैं उसी प्रकार से सेम active voice होता है आपका। टेंस ही है active voice, एक तरह से समझे तो टेंस ही है active voice. टेंस बनाना आता होगा आप आपको, तो वही आपका active voice है और बस हमें passive voice बनाना सीखना है। तो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, <laughs> एक एग्जाम्पल ले लेते हैं active voice का। हु, मान लीजिए लिख लिए हु लव्स यू, ठीक है। तो हु लव्स यू, तो ये आपका active voice हो गया, ठीक है, ये आपका active voice हो गया। और हु लव्स यू ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, तो जब इसे passive voice में बनाएंगे तो हु के जगह पर आपका बाई, ये केवल एक एग्जांपल है समझने के लिए, ये एक सी passive voice में बनाएंगे तो ये हो जाएगा by whom, by whom are, by whom are you, और थर्ड फॉर्म का प्रयोग होता है लव्ड, ओके। तो ये आपका हो जाएगा passive voice. तो इस तरह से चेंज करते हैं active voice को passive voice में। तो ये अभी इसका ओवरव्यू था, अब इसका रूल्स देखेंगे और एक एक टेंस का पैसिव, passive voice बनाएंगे। चलिए देखते हैं।
तो ध्यान से देखो <clears throat> कि जो पहला नियम होता है active and passive voice, दो वॉइस होती है तो उसमें नियम होता है कि active से पैसिव में उन्हीं वाक्य को बदला जा सकता है जिनका वर्ब ट्रांजिटिव हो, और इन ट्रांजिटिव वर्ब वाले वाक्य की passive voice नहीं बनता है। ट्रांजिटिव वर्ब वो होते हैं जिनमें कर्म होता है, ठीक है, तो वो ट्रांजिटिव वर्ब होते हैं, और इंट्रांजिटिव जिनमें कर्म नहीं होता है, ओके, ऑब्जेक्ट नहीं होता है। तो ये और दूसरा नियम है कि passive voice में बदलते समय active voice के वाक्य का कर्ता जो सब्जेक्ट होता है वो बदलकर passive voice के वाक्य में कर्म ऑब्जेक्ट बन जाता है तथा इससे पहले बाई का प्रयोग करते हैं। कहने का मतलब है कि जब active voice दिया होगा और जब आप उसे passive voice में बदलेंगे तो जो active voice का ऑब्जेक्ट होगा वो passive voice के सब्जेक्ट में बदल जाएगा। तीसरा है रूल आपका कि active voice के वाक्य के ऑब्जेक्ट को passive voice के वाक्य का सब्जेक्ट बना देते हैं। active voice के वाक्य के ऑब्जेक्ट को passive voice के वाक्य का सब्जेक्ट बना देते हैं। ध्यान दीजिएगा कि जब भी जो active voice में ऑब्जेक्ट होगा वो passive voice में उसका सब्जेक्ट होगा। चौथा नियम है कि यदि किसी वाक्य में दो ऑब्जेक्ट्स हो तो passive voice में बदलते समय इनमें से किसी एक ऑब्जेक्ट किसी एक ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देते हैं और दूसरे को ऑब्जेक्ट वैसा ही रहने देते हैं। पांचवा नियम है आपका कि passive voice में वर्ब टू बी हो, is are am was were be been being की कोई फॉर्म तथा मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ओके, इतना आपको समझ में आएगा। अब टेंस वाइज टेंस वाइज हम देखते हैं इसके रूल्स active से पैसिव बनाने के। तो चलिए देखते हैं कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है तो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस को हम passive voice में कैसे बदलेंगे। ओके, कि प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस को passive voice में कैसे बदलेंगे उसको बनाने का नियम मैंने लिख लिया है। और यदि मैं वीडियो में यदि एक एक करके नियम बताऊं तो वीडियो बहुत लंबी होगी और ज़्यादा टाइम भी आपका व्यतीत होगा, इसलिए मैंने इसको लिख लिया नियम को, रूल को एक अच्छे तरीके से, जिससे कि आपको और समझ में आए और मैं पूरी तरह से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो क्या है कि passive voice को बनाने के नियम पहले है सिंपल टेंस के लिए। जो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है उसके सिंपल टेंस के सेंटेंस के लिए रूल है कि active voice दिया होगा आपका, तो active voice का ऑब्जेक्ट, ठीक है, सबसे पहले लिखेंगे active voice का ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब में इज आर एम ऑब्जेक्ट के अनुसार, ठीक है, प्लस we three verb की third form plus by plus active voice का सब्जेक्ट। ठीक है, active voice का जो ऑब्जेक्ट रहेगा ऑब्जेक्ट रहेगा उसे सबसे पहले लिखेंगे, उसके बाद इज आर एम में से किसी एक का प्रयोग करेंगे, उसके बाद हमेशा हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, प्लस बाई और प्लस active voice का जो सब्जेक्ट होता है उसे लास्ट में लिखते हैं।
अब आता है आपका negative सेंटेंस के लिए। प्रेजेंट इंडिफिनिट हो और वो negative में हो तब क्या करेंगे, तब भी active का ऑब्जेक्ट सबसे पहले लिखेंगे। जो active voice आपका है उसका ऑब्जेक्ट सबसे पहले लिखेंगे। उसके बाद is are am, is are am में से किसी एक का प्रयोग करेंगे। जो आपका ऑब्जेक्ट पहले लिखेंगे उसके अनुसार is R M में से किसी एक का प्रयोग करेंगे, प्लस not प्रयोग करेंगे, प्लस बाय करेंगे। उसके बाद जो active voice का का जो सब्जेक्ट दिया होगा सबसे पहले उसे हम लास्ट में लिखेंगे। ओके, ये हो गया। अब इसके बाद आप आपका आता है यदि इंट्रोगेटिव सेंटेंस दिया हो, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस का इंट्रोगेटिव जब सेंटेंस दिया हो तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि is are am, is are am किसी एक का प्रयोग करेंगे, ठीक है। फिर प्लस active voice का ऑब्जेक्ट, active voice का जो ऑब्जेक्ट है उसका वो लिखेंगे, प्लस active voice का जो ऑब्जेक्ट है इसी के अनुसार किसी एक को हम लेंगे is R M में से, ठीक है। active voice का ऑब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा यूज करेंगे, plus by plus active voice का जो सब्जेक्ट रहेगा इसमें ऑब्जेक्ट बनेगा। यही होता है कि जो active voice का जो सब्जेक्ट होता है, एक बार यहाँ पर ध्यान दीजिए आप लोग कि जो active voice का, active voice का सब्जेक्ट passive voice में चेंज करते हैं तो ये ऑब्जेक्ट बदल जाता है। ओके, ऑब्जेक्ट बदल जाता है। और यही active voice का जो ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट जो होता है वो क्या हो जाता है कि यहाँ पर सब्जेक्ट बन जाता है passive voice में। ये आपकी passive voice है। तो ध्यान से देखिएगा कि जो active voice का आपका सब्जेक्ट होता है वो passive voice में आपका ऑब्जेक्ट बन जाता है। जो एक active voice, जो active voice में आपका ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice में आपका सब्जेक्ट बन जाता है। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का रूल हमने पढ़ लिया कि कैसे प्रेजेंट इंडिफिनिट जो टेंस दिए होंगे, active voice दिए होंगे, हम कैसे उन्हें passive voice में कन्वर्ट करें। तो देखते हैं कुछ एग्जाम्पल प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस पर आधारित। लेट्स स्टार्ट करते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है आपका, तो देखो बच्चों, पहला आपका एग्जाम्पल दे दिया है कि आई किल ए स्नेक, ठीक है। ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, कह रहा है कि आई किल ए स्नेक। आपको टेंस आना चाहिए, आप यदि टेंस जानते होंगे तो passive voice बनाना आपके दाएं हाथ के खेल है, ठीक है। तो आई किल ए स्नेक ये active voice में दिया है, हमें इसे passive voice में कन्वर्ट करना है। तो ये सिंपल सेंटेंस है, तो सिंपल सेंटेंस का यहाँ पर रूल लगाएंगे। रूल क्या था हम लोगों का सिंपल सेंटेंस का कि active का object plus is are am plus V three plus by plus active voice का सब्जेक्ट। ओके, तो यहाँ पर लिखते हैं कि सबसे पहले क्या प्रयोग करेंगे हम, ऑब्जेक्ट, ठीक है। active voice का जो ऑब्जेक्ट होगा सबसे पहले करेंगे। तो ऑब्जेक्ट क्या है, ए स्नेक है, तो ए स्नेक को सबसे पहले लिखते हैं। तो लिखते हैं ए स्नेक। उसके बाद क्या था कि is R M में से किसी एक का हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो ए स्नेक है, सिंगुलर है, इसलिए इज़ का प्रयोग करेंगे, इज़ हो गया। ए स्नेक इज़. उसके बाद क्या था कि जो वर्ब होती है, ये वर्ब है किल, तो इसका हम थर्ड फॉर्म प्रयोग करते हैं passive voice बनाते समय। तो जो आपका किल है इसका थर्ड फॉर्म हो जाएगा किल्ड। उसके बाद बाय हो जाता है। और जो सब्जेक्ट होता है active voice का, मैंने बताया था, कई बार आपको बताया था कि जो सब्जेक्ट होता है active voice का उसे हम ऑब्जेक्ट बना देते हैं passive voice में। तो आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी होता है। ओके, एक और नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं आपके लिए। तो चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं आपके लिए। क्या है कि रोहन लाइक्स माय फ्रेंड. तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि फर्स्ट फॉर्म है वर्ब की और उसमें ई एस जुड़ा हुआ है, मतलब ये प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, ठीक है, active voice है, ठीक है। जो टेंस होते हैं वो सिंपल active voice में होते हैं, इतना तो आप जानते होंगे कि रोहन लाइक्स माय फ्रेंड. तो क्या करेंगे, इसे passive voice में कन्वर्ट करेंगे। ये passive voice बनाया था हमने। तो जब आप इसे passive voice में कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा कि जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice में सब्जेक्ट बन जाता है। तो इसे सब्जेक्ट बनाते हैं, हो जाएगा कि ये माय फ्रेंड. उसके बाद हम क्या करेंगे कि माय फ्रेंड हो गया आपका। उसके बाद हम is R M में से किसी एक का प्रयोग करते हैं, तो ये सिंगुलर है तो इज़ का प्रयोग हो जाएगा। उसके बाद जो आपकी वर्ब होती है उसका थर्ड फॉर्म प्रयोग करते हैं। तो थर्ड फॉर्म प्रयोग करेंगे इसका आपकी वर्ब का लाइक का, तो लाइक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाता है, लाइक हो जाता है, लाइक्ड हो जाता है। उसके बाद माय फ्रेंड इज लाइक, उसके बाद आपका वर्ब के बाद आता है बाय, ओके, और बाय। उसके बाद जो आपका active voice का जो सब्जेक्ट होता है उसे हम passive voice के में ऑब्जेक्ट में लिखते हैं। तो ये हो जाएगा कि बाय रोहन, और ये आपका बन गया passive voice. क्या था कि रोहन लाइक्स माय फ्रेंड, तो इसका जब passive voice बनाएंगे तो my friend is like by Rohan. Okay, इतना समझ में आ गया होगा। और एग्जांपल लेते हैं, इस बार लेंगे आपका negative पर। तो देखो दोस्तों, एक और एग्जांपल है आपके लिए, negative में है ये कि Ram does not eat the mangoes. तो आप समझ ही गए होंगे कि हेल्पिंग वर्ब डज है, तो ये कौन सा टेंस होगा, प्रेजेंट इंडिफिनिट आपका टेंस है। क्या है कि Ram does not eat the mango, और ये क्या है, active voice में है, ठीक है, active voice में है आपका। तो हमें इसे passive voice में बनाना है। तो जब इसे हम passive voice में बनाएंगे तो हमने बताया था कि जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का उसे सबसे पहले लिखते हैं। तो ऑब्जेक्ट क्या है, द मैंगो, ठीक है, द मैंगो। तो ये ऑब्जेक्ट आपका आ जाएगा द मैंगोज, द मैंगोज, और द मैंगोज लिखने के बाद हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं। तो passive voice बनाते समय हेल्पिंग वर्ब का हम का इज आर एम का प्रयोग करते हैं। हेल्पिंग वर्ब एक बार और सुनिए, passive voice बनाते समय प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब के लिए इज आर एम का प्रयोग करते हैं। ओके, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा कि द मैंगोज, बहुत सारे आम है ना, तो यहाँ पर आर आ जाएगा कि आर, द मैंगोज आर, उसके बाद नॉट, उसके बाद आपका आ जाएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ईट है तो इसका ईटन हो जाता है। उसके बाद आ जाता है बाई, और बाई के बाद जो सब्जेक्ट होता है active voice का वो आ जाता है, तो बाई राम, ये आपका passive voice बन गया। अब एक इंटरोगेटिव सेंटेंस देख लेते हैं, चौथा। तो देखिए बच्चों कि एक आपका आ गया इंटरोगेटिव सेंटेंस कि दे दिया हो कि does Rakesh catch a hen, क्या राकेश एक मुर्गी पकड़ता है, क्या राकेश एक मुर्गी पकड़ता है। तो क्या हो जाएगा आपका, इसका जब हम passive voice बनाएंगे, ये active voice में दे दिया है, इधर लिख दे रहे हैं active voice, और जब हम इसका passive voice बनाएंगे तो क्या हो जाता है कि जो डज होता है, जो इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है, उसे passive voice बनाने वाली हेल्पिंग वर्ब से रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं कि ऑब्जेक्ट, सबसे पहले तो आप ऑब्जेक्ट लिख लीजिए, इतना जगह छोड़कर कुछ आप सबसे पहले इंटरोगेटिव बनाते समय कुछ जगह छोड़ दीजिए। सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट को, हम जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है उसे हम सब्जेक्ट बनाते हैं, तो ये हो जाएगा कि ए, ए स्मॉल ए हेन। ओके, तो ए हेन एक सिंगुलर है, तो यहाँ पर क्या इसके लिए हम इज का प्रयोग कर देंगे, इज ए हेन। उसके बाद क्या आता है आपका वर्ब, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म कैच का थर्ड फॉर्म होता है कॉट, जी एच टी। उसके बाद आपका आ जाता है वर्ब के बाद बाई, और बाई के बाद जो आपका सब्जेक्ट होता है active voice का, उसे हम ऑब्जेक्ट बना देते हैं passive voice में, तो ये हो जाएगा बाई राकेश। ओके, इसके बाद अब हम देखेंगे कि अब कंटिन्यूअस जो टेंस है, present continuous tense, उसे हम कैसे passive voice में बदलते हैं, तो उसका रूल देखेंगे। ठीक है, क्या कि प्रेजेंट, रुकिए वीडियो को पास कर कर लिख ले रहे हैं ताकि देरी वीडियो ज़्यादा देर तक ना बने। अब देखेंगे कि हम जो present continuous tense है उसका passive voice कैसे बनाएंगे। Passive voice बनाने के नियम, present continuous tense है उसके passive voice बनाने के नियम देखेंगे। तो सबसे पहला सिंपल जो सेंटेंस होगा उसे passive voice में बनाने के लिए रूल है कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का मतलब होता है कि active का ऑब्जेक्ट, जो active voice होगा उसका उसका ऑब्जेक्ट passive voice में सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। प्लस इज, आर या एम प्लस बीइंग, बीइंग जोड़ देते हैं इसमें, बीइंग प्लस वर्ब की third form plus by plus object. Object कौन सा होगा, तो active voice का सब्जेक्ट जो होगा वो passive voice में ऑब्जेक्ट में बदल जाएगा। अब देखते हैं negative वाला। तो negative का फार्मूला है, negative जो दिया होगा active voice, उसे हम जब passive voice में बदलेंगे तो ये सब्जेक्ट मतलब active voice का जो ऑब्जेक्ट होगा वो passive voice का सब्जेक्ट बन जाएगा, प्लस इज या आर एम किसी एक को, plus not plus being, not के बाद हमेशा बीइंग का प्रयोग करें, ठीक है। उसके बाद वर्ब की third form plus by plus object, active, उसके बाद ऑब्जेक्ट कौन सा, तो active voice का जो सब्जेक्ट रहेगा उसे हम ऑब्जेक्ट के रूप में रूप में लिखते हैं passive voice में। अब आपका थर्ड आ जाता है इंट्रोगेटिव वाला, कि जब इंट्रोगेटिव passive voice दिया होगा present continuous tense में, तो सबसे पहले इज, आर या एम में से किसी एक को लिखेंगे, प्लस सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, मैं बार बार बता रहा हूँ कि सब्जेक्ट का मतलब active voice का object plus being plus verb की third form plus by plus object. Object का मतलब active voice का सब्जेक्ट। ओके, तो इस पर एग्जाम्पल देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल का। तो देखिए एग्जाम्पल है कि I am reading a book, ये present continuous tense है। I am reading a book, ये present continuous tense है, active voice दिया है। और जब हम इसे passive voice में बदलेंगे तो क्या करेंगे कि जो पहले सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। तो सब्जेक्ट कौन सा होता है कि जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है वो passive voice का सब्जेक्ट होता है। तो ये हो जाएगा कि ए बुक, ठीक है, ए बुक। और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, इज, आर, एम, किसी एक में से, तो ये सिंगुलर है तो इज का प्रयोग करेंगे, इज. ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे कि ए बुक इज, उसके बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी आपकी, रीड, रेड हो जाएगी, ठीक है। A book is a read, उसके बाद verb a book is, helping verb के बाद माफ़ कीजिए कि जो आपकी a book is helping verb के बाद आप बीइंग का प्रयोग करेंगे, ठीक है, बीइंग। उसके बाद आप वर्ब का प्रयोग करेंगे रीड, और उसके बाद बाय का प्रयोग करेंगे, और उसके बाद क्या प्रयोग करेंगे, यहाँ पर मैंने लिखा भी है आपको कि हमेशा जो वर्ब है, वर्ब जो हेल्पिंग वर्ब है उसके बाद बीइंग का प्रयोग करें। तो ठीक है, हेल्पिंग वर्ब इज लिखिए, उसके बाद बीइंग, उसके बाद जो आपकी मेन वर्ब है बाय, और उसके बाद जो ये सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट में आ जाता है passive voice के, तो ये हो जाएगा आपका मी। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं, इसमें और आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है कंटिन्यूअस का, present continuous का। तो are you writing a letter, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे कि इतना जगह छोड़ दीजिए आप। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे कि जो ऑब्जेक्ट है active voice का उसे हम passive voice में सब्जेक्ट बना लेते हैं। तो लिखते हैं ए लेटर, ए Letter, a letter singular है तो क्या इसके लिए हम यहाँ पर इज़ का प्रयोग करेंगे, इज़, इज़ ए लेटर. उसके बाद किसका प्रयोग करते हैं, आपका हो गया इज़ आर एम हो गया, फिर आपका जो सब्जेक्ट हो गया active voice का ऑब्जेक्ट हो गया, प्लस बीइंग का प्रयोग करेंगे, तो यहाँ पर लिख देंगे बीइंग। उसके बाद क्या वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो रिटर्न है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाता है रिटर्न। उसके बाद थर्ड फॉर्म को प्लस बाई लिखेंगे, फिर बाई के बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कौन सा होता है तो active voice का सब्जेक्ट जो होता है वही ऑब्जेक्ट होता है। तो active voice का जो ऑब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट क्या है, यू, तो इसमें ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यू का यू ही होता है, ठीक है, ओके। तो अब स्टार्ट करते हैं नया रूल। अब देखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को passive voice में कैसे बदले। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को passive voice बनाने के नियम। तो सबसे पहले जो सिंपल सेंटेंस दिया होगा passive perfect present perfect tense का सिंपल सेंटेंस, तो उसे passive voice में बनाने के नियम पहला है कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन सा होगा, तो active का ऑब्जेक्ट, active का ऑब्जेक्ट हम क्या करेंगे कि सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट passive voice के सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे, प्लस हैज़ या have plus बीन का भी प्रयोग करेंगे साथ में, प्लस वर्ब की third form plus by plus object. Object क्या होगा तो active का जो सब्जेक्ट होगा वही पैसिव का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, और जो active का ऑब्जेक्ट होगा वो पैसिव का सब्जेक्ट बन जाएगा। दूसरा होगा यदि वाक्य negative हो, तो जब वाक्य negative हो तो passive voice बनाते समय पहले सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, और सब्जेक्ट कौन सा होता है तो active का जो ऑब्जेक्ट होता है वो पैसिव का सब्जेक्ट होता है, प्लस हैज़ या have plus not plus उसके बाद बीन लिखते हैं, प्लस वर्ब की third form plus by plus object. Object होता है आपका active का सब्जेक्ट। और थर्ड होता है रूल्स कि हैज़ या हैव पहले क्वेश्चन, पहले ही क्वेश्चंस दे दिया हो, क्वेश्चन पूछ रहा हो, तब हैज़ या have plus subject, और सब्जेक्ट कौन सा होता है मैं बार बार बता रहा हूँ कि active का ऑब्जेक्ट जो होता है वो पैसिव में सब्जेक्ट के रूप में लिया जाता है, प्लस बीन प्लस वर्ब की third form plus by plus object. Object कौन सा होता है जो active का सब्जेक्ट होता है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, सॉल्व करते हैं एग्जाम्पल को। जैसे मैं एग्जाम्पल में दे दिया कि he has eaten an apple, तो ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस हो गया, और ये active voice में दे दिया है आपको, active voice दे दिया, इसे हमें passive voice में बदलना है, ठीक है, पैसिव में। तो चलिए पैसिव में बदलते हैं। तो पैसिव में बदलने के लिए सबसे पहले हम जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का ऑब्जेक्ट एन एप्पल है, तो उसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं। तो लिखते हैं तो ये हो जाएगा कि एन एप्पल और एन एप्पल सिंगुलर है तो इसके साथ हम किसका प्रयोग करेंगे, हैज़ का प्रयोग करेंगे, हैज़। उसके बाद क्या होता है, हैज़ बीन का इसके साथ प्रयोग करते हैं, हैज़ के साथ बीन का, हैज़ या हैव के साथ बीन का प्रयोग करते हैं पैसिव बनाते समय, हो गया। उसके बाद मेन वर्ब की, तो क्या होगा, हैज़ बीन ईटेन बाई, उसके बाद प्रयोग करते हैं बाई का। उसके बाद बाई के बाद क्या आता है आपका जो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट इसमें क्या है, ही हो गया। मतलब passive voice के तरीके से देखें तो जो active का सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट ही है, तो वही पैसिव में ऑब्जेक्ट हो जाता है, तो ये हो जाएगा बाई हिम। एक और एग्जांपल देखते हैं, has he broken this pen, ठीक है, has he broken this pen, तो क्या करेंगे, तो सबसे पहले जो passive voice ये active में दिया है आपका, और जब हम इसे पैसिव में बनाएंगे तो सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का जो ऑब्जेक्ट होता है पैसिव बनाते समय उसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन मार्क है ना, तो क्या लगाएंगे यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब, ये इसके लिए थोड़ा सा स्थान छोड़ देते हैं और सबसे पहले हम इसको ऑब्जेक्ट है जो active का उसको लिख लेते हैं सबसे पहले। तो ये हो जाएगा मार्क स्मॉल में हो जाएगा this pen, तो this pen singular है तो इसके लिए भी प्रयोग यहाँ पर हो जाएगा has, has question mark, question words, question helping verb का प्रयोग हो जाएगा हैज this pen. उसके बाद यही सूत्र लगेगा कि हो गया सब्जेक्ट active voice का ऑब्जेक्ट हमने लिख दिया, हैज हो गया है, हैज हो गया है प्लस बीन, इसके बाद प्लस बीन आएगा तो ये हो जाएगा कि this pen been, फिर third form, third form broken का ब्रोकन होता है third form, okay, third form broken हो गया। ब्रोकन के बाद आपका क्या आता है, ब्रोकन क्रिया लिख लिए, वर्ब लिख लिए, उसके बाद आपका आता है बाई, ठीक है। उसके बाद बाई के बाद आता है ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट क्या है इसमें, ऑब्जेक्ट passive voice में जो ऑब्जेक्ट होता है वो active voice का सब्जेक्ट होता है, तो active voice का सब्जेक्ट क्या है, ही है, तो इसका ऑब्जेक्ट में हो जाएगा बाई हिम हो जाएगा। फिर एक और क्वेश्चन है निगेटिव का, इसमें है कि Ram has not eaten the grapes, ठीक है। तो जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का, फिर कह रहे हैं कि जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है उसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं। जो active voice का ऑब्जेक्ट होता है उसे हम passive voice में सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं। तो चलिए लिखते हैं कि the grapes passive voice बना रहा है कि the grapes, the grapes plural है तो इसके साथ प्रयोग हो जाएगा द ग्रेप्स हैव, उसके बाद नॉट है, निगेटिव है तो हैव के बाद नॉट का प्रयोग होगा, हमने रूल बताया है ऊपर आपको, तो हैव नॉट, उसके बाद बीन का प्रयोग होता है तो बीन, उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ईटेन है मेन वर्ब तो ये थर्ड वर्ब हो जाएगा, ईटेन हो जाएगा, उसके बाद बाई, और उसके बाद जो सब्जेक्ट होता है active voice का उसे हम passive voice के ऑब्जेक्ट में लिखते हैं। तो राम सब्जेक्ट है active voice का तो इसे हम ऑब्जेक्ट में लिखेंगे, ये हो जाएगा आपका राम। ओके, फिर डब्ल्यू एच क्वेश्चन में क्वेश्चन वर्ड्स देख लेते हैं एक बार कि why have you thrown a pen, why have you thrown a pen. तो इसमें क्या करेंगे कि सबसे पहले वाई को वाई लिख लेंगे, वाई, और जो ऑब्जेक्ट होता है active voice का उसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं passive voice में। तो passive voice बना रहे हैं, ये active voice है तो इसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। और यहाँ हम क्या प्रयोग करेंगे, इसके लिए थोड़ा सा स्थान छोड़ देते हैं और यहाँ पर ए पेन लिख लेते हैं। और ए पेन क्या है आपका, ए पेन सिंगुलर है तो यहाँ पर वाई हैज़ का प्रयोग कर लेंगे, ठीक है। इसी के हिसाब से यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो ये पेन सिंगुलर है तो यहाँ पर हैज़ का प्रयोग कर लिए, तो वाई हैज़ ए पेन हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे कि बीन का प्रयोग करेंगे, तो ये हो जाएगा कि ए पेन बीन, उसके बाद थर्ड फॉर्म वर्ब की थ्रो, उसके बाद बाई, उसके बाद जो आपका सब्जेक्ट होता है active voice का उसे हम passive voice में ऑब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं, तो बाई यू होगा। तो ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में active से पैसिव बनाने का नियम है। तो अब अगला नियम देखेंगे अगली वीडियो में। अब मेरी अगला पास्ट टेंस के बारे में देखेंगे। तीन वीडियो लगेंगी, एक present tense का हो गया, पास्ट टेंस का, उसके बाद फ्यूचर टेंस का। और ध्यान रखिएगा कि जो present continuous tense है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, माफ कीजिए प्रेजेंट परफेक्ट continuous tense है, उसका passive voice नहीं बनता है। ओके, उसका passive voice नहीं बनता है, इसलिए उसको हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो धन्यवाद।